Hi, <clears throat> welcome on Unacademy, this is Sandeep Kumar और आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा एक और सेशन जो रहने वाला है मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है और ये रहेगा CDS maths क्वेश्चन से रिलेटेड। तो फिलहाल जो भी हमारे साथ हैं सभी को मेरी तरफ से वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? साउंड जो है वो क्लियर है या नहीं? कोई प्रॉब्लम अगर साउंड में हो तो मुझे बताएंगे, then start करते हैं सेशन को। अब very very good morning to all of you, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? किसी को कोई डाउट हो तो बता सकते हैं। ओके, जय हिंद, जय हिंद, गुड मॉर्निंग। <clears throat> तो हम करेंगे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज और इसमें है CDS maths के क्वेश्चंस। तो हम देखेंगे कैसे क्वेश्चंस है CDS के और किस तरह से हम इनको कवर कर सकते हैं, सारी चीजें समझेंगे डिटेल में। दस मिनट लेट कौन होता है? <laughs> चलो तो इसी बात पे शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर वन। तो आपने आंसर जो है वो कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। सो क्वेश्चन नंबर वन बताइए जरा क्या आएगा। थोड़ा सा टेंशन हो रहा है, <clears throat> tension नहीं लेना है। और वो जो मैंने आपको सेशन बताया था, जो एक हम मॉक टेस्ट टाइप करेंगे, फुल लेंथ जो है वो गेस पेपर टाइप होगा, वो कल ही रखा है, ठीक है। सो कल हो जाएगा तो I think आप लोग उसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। <clears throat> और वो थोड़ा ऐसे मतलब लाइट रहेगा, अच्छे से हो जाएगा कवर, टेंशन वाली बात नहीं होगी आपको, ठीक है। <clears throat> चलिए, सो पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन। अच्छा जितेंद्र जी, आप अपनी आईडी से बोला आप जीतस लोग, अच्छा क्या बात है, यूट्यूबर निकले आप तो। सो, यहाँ पे देखेंगे तो क्या कंडीशन है, कॉस 15 और कॉस 75 है। तो आप इसमें एक फॉर्मूला लगा सकते हैं ना, cos A cos x cos y का, ठीक है। सो कॉस एक्स कॉस वाई क्या होता है, बीच में कोई साइन नहीं है, मतलब मल्टीप्लाई हो रहा है। तो कॉस एक्स कॉस वाई क्या होता है, that is basically one by two, और ये बनेगा cos of x plus y, और ये हमारे पास बन जाएगा plus cos of x minus y, यही बनना है। तो यहाँ पे वैल्यूज पुट कर दो। देखो कॉस 15 को मैंने यहाँ पे x माना है, या फिर 75 को मैंने x माना है, 15 को मैंने y माना है, तो इनको मैं फॉर्मूला पे सॉल्व कर रहा हूं। बाकी 16 रूट टू वैसे ही रह गया, Cos 45 one by root two हो गया इंटू वन बाई टू, ये वाला मैंने फॉर्मूला से सॉल्व कर लिया जो cos 75 और cos 15 है, ठीक है। Cos ऑफ 75 और cos ऑफ 15 को मैं इसके बेसिस पे सॉल्व कर लूंगा। तो अंदर क्या बचेगा, cos 75 15 cos ऑफ 90 प्लस आपके पास cos ऑफ कितना बचेगा, 70 60 बचेगा। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे, रूट टू कट हो रहा है तो 16 इंटू वन बाई टू, ये जीरो है, ये वन बाई टू है तो one by two, so that is basically four. So हमारा आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है। तो कितना आंसर आएगा, it should be D option, ये हम बोल सकते हैं। <clears throat> सो आई होप ये सभी को क्लियर होगा, किसी को कोई डाउट हो तो बता सकते हैं। वेरी गुड, नेक्स्ट वन है, तो ये फॉर्मूला आप यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, अब तो आज तो ये सही होना चाहिए, फॉर्मूला वाली क्लास भी हो चुकी है और पीडीएफ भी दे दी हुई है आपको। तो क्वेश्चन नंबर टू देखो, a vertical post 15 feet high is broken at a certain height and its upper part not completely separated meets the ground at an angle of 30 degree. Find the height at which the post is broken. Tan 45 minus 30 भी कर सकते हैं, फिर उधर हमारे पास 45 प्लस 30 होगा, फिर वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो जाएगा, tan नहीं फिर वो कॉस में आएगा। देख लो, ठीक ठीक लगा लो। कॉमा लग रहा है बीच में, वो कॉमा लगा है लेकिन वो मल्टीप्लाई होगा और तो कुछ होना नहीं है, अलग अलग से तीन वैल्यू तो पूछी नहीं होगी, वो तो ऑप्शन नहीं है उस हिसाब से। सो ये वाला क्वेश्चन आप वैसे ही बहुत बार कर चुके हैं, तो आपको पता है कि ये कंडीशन है कि एक ना ट्री जो है ना वो कितना है, वर्टिकल पोस्ट, पोस्ट जो है, ट्री नहीं पोस्ट जो है वो 15 फीट हाई है। तो ऐसे इसकी जो हाइट है वो 15 फीट है, लेकिन कहीं से ये टूटा और यही चीज टूट के जो नीचे गिरी, मतलब ये जो ऊपर वाला पोर्शन नीचे गिरा वो क्या आ गया, वो यहाँ पे 30 डिग्री का एंगल बना रहा है। तो आपको पता है कि अगर 30 के सामने x हो तो 90 के सामने 2x होता है, रेशो वाइज आप यहाँ पे साइन थीटा भी लगा सकते हैं, बट 30 के सामने x हो तो 90 के सामने 2x होगा। ये 2x ही तो ऊपर से टूट कर नीचे गिरा है, तो टोटल हाइट कितनी होगी, यही 2x है। तो टोटल हाइट अगर आप देखेंगे वो कितना है, दैट इज बेसिकली 3x है, दैट इज 15। तो हमसे पूछा कि find the height at which the post is broken, तो हमसे ये पूछा जो ये A B C, B C जो हमारे पास वैल्यू है, तो हमने बताना है कि बी सी कितना है, so that is basically x कितना है, तो अगर थ्री एक्स फिफ्टीन है तो एक्स जो है वो 5 होगा। दैट्स बी ऑप्शन, सो ये हम बोल सकते हैं। <clears throat> ठीक है, किसी को कोई डाउट हो तो बता सकते हैं। ये क्वेश्चन तो आपको वैसे भी याद होगा कि मैं तो टूट गया भाई साहब। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर है 3 हमारे पास। सो क्वेश्चन नंबर 3 देखेंगे।
पीडीएफ ग्रुप में अपडेट हो चुकी है। मॉक टेस्ट कौन से वाला मॉक टेस्ट? वो तो क्लास होगी, लाइव क्लास होगी वो तो, जो मैं बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है, देखो हमें बोला कि पप्पू जो है वो cover the distance between his home and office with an average speed of 40 kilometre per hour and reach the office 20 minute late. Next day he increases his speed by 10 kilometer per hour and reaches the office 10 minute earlier. The distance between at his home and office जो है वो कितना होना है, ये हमने फाइंड आउट करना है। सो, ये वही टाइप बन गया कि आपके पास distance in the first case is equal to distance in the second case है। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो डिस्टेंस कितना है, स्पीड इनटू टाइम। जब 40 का स्पीड है तो टाइम लग रहा है टी प्लस ट्वेंटी, बीस मिनट लेट है। और जब उसकी स्पीड 10 से इंक्रीज होती है, मतलब 50 की स्पीड है, तो टाइम लग रहा है टी माइनस टेन, दस मिनट जल्दी है। आपने सॉल्व करा कितना आया, four t plus eighty is equal to five t minus fifty, यानी कि टी की वैल्यू आ रही है वन थर्टी मिनट। डिस्टेंस कितना आएगा, स्पीड इंटू टाइम। <clears throat> तो यहाँ पे अगर आप पुट करेंगे तो कितना आना है, 40 का स्पीड है इंटू टी प्लस ट्वेंटी का टाइम, यानी कि 150 मिनट है डिवाइड बाई 60। तो इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूं तो ये कितना बनेगा, जीरो जीरो कट हो रहा है और, अ, 25, सो 100 किलोमीटर का डिस्टेंस आ रहा है। दैट्स ए ऑप्शन। सो ये हम कर सकते हैं। ठीक है, डिस्टेंस कितना है, 100 किलोमीटर का डिस्टेंस है। फो-, अ, सुपर मॉक टेस्ट जो 14 से हो रहे हैं वो पता नहीं, वो आप चेक कर लेना, वो तो आप अपडेट ही हो जाएंगे ना, आप डायरेक्टली चेक कर पाओगे वो तो कि अभी शो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, वो लाइव ही हुए थे, आप भी हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 4, कल ही क्लास हो जाएगी विशाल जी, तो आई थिंक फिर तो कोई इशू नहीं है। परसों होती फिर थो-, सोचना पड़ता कि क्या करें अब, लेकिन वो कल ही हो जाएगी तो ऐसे कोई दिक्कत आएगा नहीं। The mean of the given data table will be, तो मीन कितना आएगा इस पूरे डाटा टेबल का, बताइए जरा।
सो देखो इसमें अगर आप देखेंगे तो आपके पास एक्स आई क्या बनना है, जीरो टेन है तो lower limit plus upper limit by two, तो यहाँ पे फिफ्टीन, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे थर्टी फाइव, यहाँ पे फोर्टी फाइव। तो आपके पास एफ आई एक्स आई कितना आ रहा है, so that is twenty five, that is one zero five, that is two twenty five, thirty five, one zero five और ये बन रहा है फोर्टी फाइव। सो इनको सम करेंगे ट्वेंटी फाइव, फोर, सिक्स, एट और टेन, टू, थ्री, फोर और फाइव, फाइव जीरो फाइव बन रहा है। और समीशन एफ आई कितना बन रहा है, फ्रीक्वेंसी कितना है, ट्वेंटी फाइव है। So what is the mean, तो मीन वैल्यू क्या आनी है, that is summation F I X I upon में summation F I, that is five zero five upon में ट्वेंटी फाइव। तो इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं, ट्वेंटी फाइव से टू, जीरो और टू, ट्वेंटी पॉइंट टू हमारा आंसर है, it should be B option. तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, व्हाट इज द मीन, तो मीन अगर आपको फाइंड आउट करना है तो एफ आई एक्स आई अपॉन में समीशन एफ आई, वहां से हम कर सकते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन है question number five. So question number five देखेंगे। Question number five, let A and B be the two towers with same base from the midpoint of the line joining their feet. The angles of elevation of the top of A and B are thirty and sixty है respectively. The ratio of the heights of A and B जो है वो कितना होना है, तो हमने ये बताना है कि ratio of the height of the A and B कितना होगा। तो देखो जरा कितना होगा ratio of the height of A and B. So आपको ये बोला हुआ है कि from the mid point of the line joining their feet, तो दो टावर हैं जिनके मिड पॉइंट से एक का जो एंगल है वो थर्टी है, एक का जो एंगल है वो सिक्सटी है। ठीक है, सो ऐसे बन गया, मिड पॉइंट पे है तो मिड पॉइंट से रख लो। तो ऑब्वियस सी बात है एक की हाइट ज्यादा होगी तभी सिक्सटी बनेगा। ये मैंने एच वन मान लिया, ये मैंने एच टू मान लिया। सो, हमें क्या पूछा हुआ था, रेशियो ऑफ देयर हाइट कितना होना है, ये हमने फाइंड आउट करना है। देखो अगर थर्टी के सामने एच वन है तो ये ए बी सी में थर्टी के सामने एच वन है तो ये कितना बनेगा, root three of H one बनेगा, और ये कितना बनेगा, ये एच टू अपॉन में रूट थ्री बनेगा। अब आपको पता है कि वो मिड पॉइंट है तो मतलब A B is equal to B C है, so that mean root three of H one जो है वो बराबर है एच टू अपॉन में रूट थ्री। सो इसको अगर हम सॉल्व करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तो एच वन अपॉन में एच टू रेशियो जो आएगा वो आएगा वन अपॉन में थ्री, यानी कि हमारा आंसर आ गया, it should be D option. So ये करना था।
ठीक है, सो किसी को कोई डाउट हो तो बता सकते हैं, किसी को कुछ भी डाउट हो तो बताया जा सकता है। नेक्स्ट वन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास। The arithmetic mean of the first ten natural number with weight being the number itself. Arithmetic mean of the first ten natural number with weight being the number itself कितना होना है? हाँ देख लो सौरभ जी, देखो देखो, डन। <clears throat> अगला क्वेश्चन है arithmetic mean of the first ten natural number with weight being the number itself. फिर उनका वेट भी गिवन है, मतलब वो नंबर जो है वो वेटेड मीन आपको फाइंड आउट करना है। अगर आप सिंपली बात करें यहाँ पे तो आपको ये बताना है कि वेटेड मीन कितना है। तो क्या करेंगे यहाँ पे, वेटेड मीन कितना है ये आपको फाइंड आउट करना है। सो, आपको पता है कि जब आप वेटेड मीन जो है वो फाइंड आउट करते हैं तो क्या आएगा नंबर, क्योंकि उसका वेट खुद के जितना ही है, तो वन है तो उसका वेट भी वन है, टू है तो उसका वेट भी टू है, थ्री है तो उसका वेट भी three, up to seven ten है तो उसका वेट भी टेन है, डिवाइड बाई नंबर्स क्या होंगे one plus two plus three plus up to seven ten. तो वेटेड मीन ऐसे ही निकालते हैं हम। तो बेसिकली हम ऐसे बोल सकते हैं, ऊपर बनेगा बेसिकली uh, इस तरह से हम बोल सकते हैं, ये सम ऑफ स्क्वायर बन रहा है, so n into n plus one, two n plus one by six, और डिनोमिनेटर में आ रहा है हमारे पास n into n plus one by two. Two से ये थ्री आएगा, n plus one n into n plus one cut हो गया तो ये बचेगा two n plus one by three. N कितना है टेन है, तो two into ten plus one by three, तो ट्वेंटी वन बाई थ्री यानी कि seven is the answer. It should be A option. So ये हम कर सकते हैं। ठीक है, वेटेड मीन मतलब वहां पे जो नंबर है वो खुद में, देखो नंबर जैसे वन है तो उसका वेट भी वन है, टू है तो उसका वेट भी टू है। तो वेटेड मीन में हम क्या करते हैं, सम ऑफ नंबर जहां पे है तो विद वेट उसका सम है एंड डिनोमिनेटर में टोटल नंबर है। तो वेटेड मीन का फॉर्मूला अगर आप डायरेक्टली लिखे तो वो होगा समीशन एन स्क्वायर अपॉन में समीशन एन। ठीक है, समीशन एन स्क्वायर अपॉन में समीशन एन। फॉर्मूला वाली क्लास का पार्ट टू आई थिंक आप लोग कर ही लोगे, उसमें डायरेक्ट फॉर्मूले, उसमें इतना कुछ है नहीं, बट गिवन सारे हैं उसको रीड कर लेना, आई थिंक बढ़िया रहेगा आप लोगों के लिए।
वेटेड मीन का फॉर्मूला यही है, समीशन एन स्क्वायर अपॉन में समीशन एन। अरिथमेटिक मीन होता है sum of number, summation n upon में एन। वेटेड मीन होता है समीशन एन स्क्वायर अपॉन में समीशन एन। तो ये पॉइंट है। अगला क्वेश्चन है question number seven. So question number seven देखेंगे। 1170 is distributed among A, B, C, D in such a way that A ratio B is 2 ratio 3, B ratio C is 2 ratio 4, C ratio D is 2 ratio 5. Find the difference of the amount received by D alone to the amount received by A, B, C together. करवा दूं, चलो देखता हूं। वैसे आज थोड़ा ट्रैवल भी करना है तो पॉसिबल होता है तो करते हैं, फिर पॉसिबल भी ऐसा होगा कि शाम को होगा चार पांच बजे possible. 1170 is distributed among A, B, C and D in such a way that A ratio B given है, A ratio B जो है वो 2 ratio 3 है, B ratio C जो है वो 2 ratio 4 है, C ratio D जो है वो 2 ratio 5 है। अब आपको बोला है कि ओके, सो पहले आप कॉमन रेशियो निकाल लो, तो अगर आपको B बैलेंस करना है यहाँ पे इंटू टू, यहाँ पे इंटू थ्री, अब ये सिक्स बनेगा तो आपने C को बैलेंस करना है तो यहाँ पे इंटू सिक्स करना पड़ेगा, तो ये बनेगा आपके पास four ratio six, six ratio twelve और ट्वेल्व रेशो थर्टी। तो आपको A ratio B ratio C ratio D मिल गया four ratio six ratio twelve ratio thirty. आपको पूछा कि find the difference of the amount received by D alone to the amount by A B C together. तो D का थर्टी है, ए बी सी सभी का कितना है ट्वेंटी टू है, तो हमें जो फाइंड आउट करना है वो क्या है, वो है ग्यारह सौ सत्तर का, इनका डिफरेंस आएगा एट पार्ट आउट ऑफ कितना फिफ्टी टू पार्ट, फोर से टू है, फोर से थर्टीन है, थर्टीन से नाइनटी, से ये कितना बनेगा वन एट्टी रुपीज का डिफरेंस है। दैट्स ए ऑप्शन। ठीक है, कितना डिफरेंस है वन एट्टी रुपीज का डिफरेंस है, ये हम बोल सकते हैं। सो आई होप ये क्लियर होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है जी, next one, question number eight. Geometric mean of one two two की पावर टू अप टू सेवन टू की पावर एन विल बी। तो ज्योमेट्रिक मीन कितना होगा? What is the geometric mean of one two two की पावर टू अप टू सेवन टू की पावर एन?
सो, क्या करेंगे यहाँ पे, अगर आपने ज्योमेट्रिक मीन जो है वो फाइंड आउट करना है तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे ज्योमेट्रिक मीन जो आता है वो क्या आता है वो आपके पास दैट इज बेसिकली जितनी टर्म्स है, तो टू की पावर कहाँ से शुरू कर रहे हैं हम, टू की पावर वन है, टू की पावर जीरो है, जीरो से एन है, तो हम ये बोल सकते हैं अब ये नंबर ऑफ टर्म कितनी बन जाएंगे, फिर ये टू की पावर वन से शुरू नहीं हो रहा है, ये होगा शुरू टू की पावर जीरो से, तो एन प्लस वन टर्म्स है ये, तो रूट आ जाएगा आपके पास एन प्लस वन रूट आएगा, अंदर कितना है टू की पावर जीरो और इंटू टू की पावर वन इंटू टू की पावर टू अप टू टू की पावर एन है। तो इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो ये कितना बनेगा, base are same power are added, तो टू की पावर जीरो ऐड नहीं भी करूंगा, one plus two plus up to so on n, power कितना हमारे पास वन अपॉन में एन प्लस वन, इसको सॉल्व करेंगे टू की power n into n plus one by two और इंटू आपके पास वन अपॉन में एन प्लस वन भी है, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आएगा टू की power n by two. So answer क्या आ जाना है हमारा, दैट्स ए ऑप्शन। तो एक बार देखो जरा, नंबर ऑफ टर्म यहाँ पे एक ज्यादा है, ठीक है। अगर ये वन से स्टार्ट हो रहा होता तो क्या ऑप्शन बनता, देन बी ऑप्शन बन जाता, क्योंकि फिर एन कट होता एन प्लस वन बचता। बट अभी नंबर ऑफ टर्म कितनी है, एन प्लस वन टर्म्स है, तो एन प्लस वन कट हो गया, दूसरा हमारे पास बचेगा। इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट पता चल जाएंगे, वरना बहुत टाइम चला जाएगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा, मतलब डेफिनेटली कोशिश करेंगे, तो लेट्स सी। तो देखो जरा किसी को कोई डाउट हो, अभी ये फॉर्मूला नहीं करा पीडीएफ से, चलो किसी को कोई डाउट हो तो बता सकते हैं, किसी को कुछ भी डाउट हो तो बता सकते हैं, देन आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। ज्योमेट्रिक मीन आप कैसे निकालते हो? ज्योमेट्रिक मीन जो है जब भी आप निकालोगे, जैसे ज्योमेट्रिक मीन निकालोगे किसका, जैसे कोई सीरीज है आपके पास, दैट इज ए, लेट आपके पास है A R raise to power zero, A R raise to power one, A R raise to power two, up to so on, A R raise to power n minus one. ऐसा अगर कोई सीरीज बनता है तो ज्योमेट्रिक मीन क्या होता है, अब एन टर्म्स है तो एन एथ रूट ऑफ जितनी भी टर्म्स है A one into A two into up to so on A N, तो एन एथ जितनी टर्म्स है उतना ही रूट निकालेंगे, ठीक है।
डन। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर हमारे पास है 9। सो क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे क्या आना चाहिए। There are 11 points in a plane, out of which 5 are collinear. Then the num total number of triangle formed by these points will be. तो टोटल नंबर ऑफ जो ट्रायंगल्स हैं वो कितनी बनेंगी इन पॉइंट से, ये हमने फाइंड आउट करना है। 11 पॉइंट है जिसमें से 5 जो है वो कोलिनियर हैं, तो total number of triangle formed by these points कितना होना है, तो बताइए कितना होना है। तो टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल जो होंगी वो हमारे पास कैसे आएँगी। अब देखो आपको पता है कि तीन पॉइंट जब तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट जब आपस में मिलते हैं तब एक ट्रायंगल बनता है। तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट जब आपस में मिलेंगे तो या नॉन कोलिनियर भी छोड़ो, दो कोलिनियर भी होंगे, एक नहीं भी होगा तब भी बनेगा। सो हम ये बोल सकते हैं तीन पॉइंट जब आपस में हम ज्वाइन करते हैं तब आपके पास क्या होता है, तब आपके पास एक ट्रायंगल बनता है। तो यहाँ से आपके पास ऐसी ट्रायंगल्स जो टोटल ट्रायंगल्स होंगी, total triangle formed by 11 points कितना होगा, तो आप बोलेंगे जी इलेवन सी थ्री होगा। और टोटल जो ट्रायंगल्स होंगी not formed by 5 points, क्योंकि अगर कोलिनियर पॉइंट है तो उनसे सीधी लाइन में तो पॉइंट कोई ट्रायंगल नहीं बनेगी ना, तो total triangle not formed by 5 points जो ये नहीं बना सकते हैं वो कितना आना है, फाइव सी थ्री आना है। तो जो हमें रिक्वायर्ड ट्रायंगल चाहिए, तो फॉर्म्ड ट्रायंगल जो होंगी, तो ट्रायंगल फॉर्म्ड कितनी होंगी वो हम बोल सकते हैं eleven C three minus five C three. तो ये बनेगा आपके पास कितना, eleven into ten into nine into eight factorial upon में eleven minus three eight into three factorial, तो three into two into one minus five into four into three factorial upon में three factorial into two into one. Eight eight cut हो रहा है, थ्री से ही आ रहा है थ्री, टू से ही आ रहा है टू, और थ्री फैक्टोरियल कट हो रहा है, थ्री से टू से आ रहा है टू, तो ये कितना बनेगा आपके पास। सो, इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते, सॉरी यहाँ पे 5 है, 55 3, तो ये बन रहा है 165 माइनस 10, तो ये 155 पॉइंट्स हैं, ये हमने करना था। That's actually D point, D option ये हम बोल सकते हैं। तो देखो जरा, नहीं सीधा सेवन सी थ्री नहीं कर सकते हैं, आपको पहले टोटल देखने पड़ेंगे कितने और फिर जो नहीं बनेंगे वो देखने पड़ेंगे। तो देखो किसी को कोई डाउट हो।
देखो परमुटेशन का क्वेश्चन एक क्वेश्चन तो हर बार होता ही, अब वो होता किस तरह से वो आप हर बार देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट होता है और वो थोड़ा खतरनाक ही क्वेश्चन होता है। जैसे कई बार आपने देख लिया कि x plus y plus z का सम जो है वो थर्टी बनाना है, एक्स वाई जेड जो है वो x is less than y is less than z और पॉजिटिव है, तो वहाँ पे कितनी पॉसिबिलिटीज, ऐसे क्वेश्चन आते हैं वो भी है तो वो परमुटेशन का ही क्वेश्चन, कॉम्बिनेशन का ही, वो परमुटेशन का ये कॉम्बिनेशन का हो गया। तो एक क्वेश्चन तो हर बार ही आता है, बस वो पिक हो जाए कि अच्छा ये इस तरह से हो सकता है, क्योंकि थोड़ा सा टफर साइड रहता है, तो ये हम बोल सकते हैं। किसी को कोई डाउट? ग्यारह से आठ तक ही लिखा है ना, क्योंकि वो नीचे एट फैक्टोरियल आ गया तो वो कट कर दिया। आपने गलत कट किया, कहाँ पे गलत किया है? डन, क्लियर है सभी को। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है। सिक्स डिजिट नंबर है, कोई सिक्स डिजिट नंबर है five x two y six z is divisible by seven eleven thirteen, then the value of x minus y plus three z कितना होना है? तो देखो जरा, सिक्स डिजिट नंबर जो है वो five x two y six z जो है डिविजिबल बाई सेवन, तो सेवन इलेवन थर्टीन से कोई नंबर कब डिवाइड होता है? अगर वो A B C A B C type का हो, मतलब दो बार जो है वो सेम तीन डिजिट जो है वो दो बार रिपीट हो जाए तो वो डिवाइड हो जाता है। छह बार हो जाए, चार बार हो जाए, आठ बार हो जाए, मतलब इवन नंबर टाइम रिपीट हो जाए। तो अगर ऐसा है तो ये अगर आपके पास five x two y six z है तो मतलब फाइव ये तीनों आगे रिपीट हुए होंगे, तो इस हिसाब से y फाइव होना चाहिए, z जो है वो टू होना चाहिए, x जो है वो सिक्स होना चाहिए। Now what is the value of this? X minus y plus three z, six minus five plus three into two, तो ये कितना बन रहा है? Seven is the answer, it should be B option, so ये करना था, ठीक है। सो कितना आंसर आएगा? इट शुड बी बी, तो ये हम बोल सकते हैं। कोई डाउट किसी को हो? अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारे पास है 11, सो क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे। हमें बोला है कि मिस्टर रंजन जो है lent out a certain sum, he lent one by five part of his sum at 2% simple interest, 1 by 6 part at of his sum at 3% simple interest and rest part at 4% simple interest. At the end of the year, he received total 257.5 as a simple interest. The sum of money he lent out कितना होगा? Sum of money he lent out कितना आना है, ये हमने फाइंड आउट करना है। तो बताइए जरा, sum of money he lent out will be, तो बताएँगे जरा कितना आएगा इसका वैल्यू। सो आप सिंपल सी इक्वेशन बना सकते हैं, वन बाई फाइव पार्ट है, वन बाई सिक्स पार्ट है, तो फाइव सिक्स एलसीएम लिया। तो मैं ये मान रहा हूँ कि टोटल जो है ना, टोटल मनी जो रंजन, रंजन के पास है वो है थर्टी एक्स। तो वो बोल रहा है कि थर्टी एक्स का वन बाई फाइव जो है उसने दो परसेंट के रेट पे, और टोटल लास्ट में एक साल की बात हो रही है, एक साल के लिए अपॉन में हंड्रेड सिंपल इंटरेस्ट जो बना, प्लस थर्टी एक्स का वन बाई सिक्स पार्ट जो है वो तीन परसेंट के लिए एक साल के लिए, plus rest of the part कितना बना, सिक्स ये बना फाइव, इलेवन तो आगे बचा नाइनटीन, तो नाइनटीन एक्स जो है वो चार परसेंट के लिए एक साल के लिए अपॉन में हंड्रेड, और टोटल बना two fifty seven, two fifty seven point five जो भी बना था वो हमने वैल्यू लिख ली। तो सिंपल इक्वेशन बनाई सिंपल इंटरेस्ट की। अब यहाँ से अगर आप देखेंगे तो आपके पास क्या बन रहा है, सो दिस इज सिक्स, तो ये बनेगा twelve of x plus five three से fifteen of x plus seventy six of x, और हंड्रेड से पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई करा तो ये आएगा टू फाइव सेवन फाइव जीरो। तो कितनी वैल्यू बन रही है हमारे पास, दैट इज सेवेंटी सिक्स है, ninety one, hundred and three, so hundred and three की वैल्यू आ रही है हमारे पास टू फाइव सेवन फाइव जीरो। तो हमने बताना है यहाँ पे थर्टी एक्स का, तो आपके पास अगर हंड्रेड एंड थ्री एक्स जो है वो इतना है, टू फाइव सेवन फाइव जीरो है, तो थर्टी एक्स कितना होगा जो प्रिंसिपल है। तो वन जीरो थ्री एक्स नीचे चला गया, इसको सिंप्लीफाई करो, देखो कितनी वैल्यू बन रही है। वन जीरो थ्री से डायरेक्ट कट होगा ये, वन जीरो थ्री से टू पे कट हुआ, बचा कितना आपके पास, आ, सो टू जीरो सिक्स है, आगे हमारे पास बच रहा है कितना फिफ्टी फोर, आगे फाइव है, तो कितने पे कट हो जाएगा, नहीं 54 नहीं है 51 है, तो 515 बच रहा है, 5 पे कट होगा, तो 25 इंटू थर्टी, सो ये कितना बना हमारे पास 75, एक जीरो भी है तो 7500। This is the answer, it should be B option. So mainly यहाँ पे पहली इक्वेशन है, किसी को इक्वेशन में कुछ भी डाउट हो एक बार देख लो, कुछ भी किसी को इक्वेशन में डाउट हो तो बता सकते हैं, it should be B option. किसी को कोई डाउट हो तो बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 12 हमारे पास, तो क्वेश्चन नंबर 12 देखेंगे। If two by five, two by three part of an article is sold at 60% profit, 1 by 4 part at 24% profit and the remaining part at 48% profit, there is a profit of 850. So on the entire transaction, then the cost price of the article कितना होगा? What is the cost price of the article? ये हमने फाइंड आउट करना है। तो बताइए जरा कितना होगा cost price. Again same question हो गया, टू बाई थ्री और वन बाई फोर है, थ्री और फोर, एलसीएम ले लिया हमने 12, तो टोटल वैल्यू जो है वो अगर ट्वेल्व एक्स है तो वो बोल रहा है कि टू बाई थ्री पार्ट साठ परसेंट प्रॉफिट पे है, तो प्रॉफिट वैल्यू कितनी है? टोटल प्रॉफिट इज 850 है ना, तो ट्वेल्व एक्स का टू बाई थ्री जो है वो साठ परसेंट के प्रॉफिट पे है, प्लस ट्वेल्व एक्स का वन बाई फोर जो है वो ट्वेंटी फोर परसेंट प्रॉफिट पे है, प्लस बचेगा कितना, थ्री फोर एट ये बना, थ्री इलेवन, तो आगे सिर्फ एक्स ही बचा, तो एक्स जो है वो फोर्टी एट परसेंट प्रॉफिट पे है, तब जाके आठ सौ पचास रुपए मिले हैं। तो इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं तो ये कितना बनेगा हमारे पास, सो थ्री से फोर है, फोर टू एट, और इसमें भी हम अगेन क्या करते हैं, जीरो जीरो उधर ले जाते हैं, तो ये कितना बनेगा, four two eight six, four eighty x बनेगा, plus three seventy two of x बनेगा, प्लस फोर्टी एट ऑफ एक्स बनेगा, इज इक्वल टू 85,000। इसको फिर से सिंप्लीफाई करेंगे, सेवेंटी टू फोर्टी एट, सो कितना बन रहा है हमारे पास, हंड्रेड फाइव, सिक्स हंड्रेड बन रहा है, तो सिक्स हंड्रेड ऑफ एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, 85,000 आ रही है। तो आपको क्या निकालना है, आपको ट्वेल्व एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो अगर सिक्स हंड्रेड एक्स की वैल्यू जो है वो 85,000 हो तो ट्वेल्व एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, 600 नीचे ले जाओ, बाकी जो कट हो रहा है जीरो जीरो वैसे कट हो रहा है, सिक्स ये two, eighty five into two that is one seventy, एक जीरो है तो सत्रह सौ रुपए जो है वो ओरिजिनल कॉस्ट होगा ऑफ द आर्टिकल, ये हम बोल सकते हैं। किसी को कोई डाउट हो तो बता सकते हैं, किसी को कुछ भी डाउट हो तो बता सकते हैं। सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट वन, अगला क्वेश्चन है जी, question number 13। Question number 13, A person sold a table at a profit of 15%. If he had sold it for 600 more, he would have gained 22.5%. So the selling price of the table will be, if he wants a profit of 40%. तो profit of 40% अगर चाहिए तो selling price of the table कितना होगा, ये हमने फाइंड आउट करना है। तो बताइए जरा कितना होगा selling price of the table, तो बताएँगे जरा। अच्छा, ये मेरे को समझ नहीं आता आप लोग इतने परेशान क्यों हो जाते हो। मेरे को पिछले एक हफ्ते से उस बंदे के कमेंट शो ही नहीं हो रहे हैं, तो अगर आप अपने एंड से ब्लॉक कर दो ना तो झंझट ही खत्म, फिर शो ही नहीं होगा, कमेंट ही शो नहीं होगा। तो अब मैं सोच रहा हूँ कि ये क्या हो रहा है, तो मतलब कमेंट आ रहे होंगे बट टेंशन क्यों ले रहे हो, ब्लॉक करो, आपको भी शो नहीं होगा, ठीक है। यही एक तरीका हो सकता है, बात ही खत्म। संदीप 100 कोड लगाने से कितना ऑफ मिलेगा, देखते हैं अभी थोड़ी देर में, कुछ तो होगा मतलब। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो आपको ये पता लग गया जो सेलिंग प्राइस पहले केस में है ना वो कितना है, 15% प्रॉफिट है, तो 115% है। सेलिंग प्राइस जो दूसरे केस में वो कितना है, 122.5 है। डिफरेंस कितना है, तो 7.5% का डिफरेंस आ रहा है 600 रुपए पे, तो आपको 100% बताना है, कॉस्ट प्राइस बताना है, तो 7.5 नीचे जाएगा। इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते तो कितना आ रहा है, पॉइंट हटाऊँगा ऊपर 10 आएगा, सो 25 से 3 है, 25 से 4 है, 3 से कितना है 200, सो आ रहा है आपके पास कितना, सो 8000 बना और ये 10 था। द सेलिंग प्राइस ऑफ, अच्छा हमसे 140% पूछा हुआ है, तो 140 आप अलग से भी निकाल सकते हो या फिर इधर डायरेक्ट भी निकाल सकते हो। कॉस्ट प्राइस नहीं पूछा है, हमसे पूछा है कि सेलिंग प्राइस 40% प्रॉफिट पे कितना है, तो अगर आप डायरेक्ट भी निकालोगे तो कितना होगा, 7.5% की वैल्यू होगी कितना, 600 रुपए। आप 140% की वैल्यू निकाल रहे हो, तो 7.5 नीचे जा रहा है, तो 8000 आ रहा था, 14 8 से 112, 11,200 रुपए आपके पास वैल्यू है। It should be B option. तो देखो जरा किसी को कोई डाउट हो।
तो किसी को कोई डाउट हो तो बता सकते हैं, देखो जरा। एन नेचुरल नंबर के स्क्वायर का फॉर्मूला और क्यूब का बता दो। स्क्वायर का फॉर्मूला जो होगा समीशन एन स्क्वायर, वो होगा n into n plus one into two n plus one by six, और क्यूब का जो फॉर्मूला होगा वो होगा n into n plus one by two का होल स्क्वायर। ये पीडीएफ में सब गिवन है, आप पीडीएफ का पूरा पीडीएफ देखो, उसमें सब कुछ है जो कल मैंने ग्रुप में शेयर करा है, ठीक है। सो वहाँ से एक बार देखो, सब गिवन है उसमें। अगला क्वेश्चन है, for a sum of money six of 600 the difference between the compound interest and simple interest is 54, for a year the rate will be कितना होगा? यहाँ पे ना दो साल का डिफरेंस है, ये टू ईयर के लिए दो साल का डिफरेंस 54 है, तो आपने ये बताना है। सो, आपने बताना है कि रेट कितना होगा। तो क्या करेंगे यहाँ पे देखो जरा, for a sum of money जो है द डिफरेंस जो है 112.5% is equal to 110% plus 600 से फिर भी 140%, 112.5% is equal to 110, 110 नहीं 115, हाँ वो सेम हो जाएगा, ठीक है, वो सेम चीज है वो, बट 115 लिखो, 110 नहीं लिखो। तो यहाँ पे आपको पता है कि दो साल के लिए डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है प्रिंसिपल इंटू रेट का स्क्वायर अपॉन में 100 का स्क्वायर। तो 54 is equal to 600 into R square upon में 100 इंटू 100। तो एक तो 100 से 6 आएगा, 6 से ये 9 आएगा, तो आर स्क्वायर आ रहा है 900, तो आर आ रहा है 30, 30% का रेट होगा, ये हम बोल सकते हैं, ठीक है, 30% का रेट होगा। क्लियर हो गया सभी को। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। तो क्वेश्चन नंबर 15 देखेंगे। If AP is equal to 2x plus 11 है, BP is equal to 2x minus 1 है, CP is equal to 2x plus 7 है, DP is equal to 2x plus 1 है, then the x कितना होगा? What is the value of x? What is the value of x? AP is equal to 2x plus 11 है, BP is equal to 2x minus 1 है, CP given है, तो ये तो डायरेक्ट आपके पास क्या बनेगा? तो आपको पता है कि जो PB into PA होगा वो बराबर होगा PD into PC।
दोनों ही सीकेंट है। तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो पी बी यानी कि two x minus one, A P two x plus eleven, C P P D, तो ये बनेगा two x plus one, two x minus one. तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आना है, so that is basically four x square plus eleven x minus two x minus eleven is equal to, ये a plus b a minus b है तो four x square minus one, four x square four x square cut ही हो जाएगा, तो नाइन ऑफ एक्स कितना आ रहा है, सो नाइन ऑफ एक्स बन रहा है, माइनस इलेवन उधर जाएगा तो ये कितना बनेगा, प्लस इलेवन, तो टेन आ रहा है, तो एक्स का वैल्यू बहुत कम आ गया फिर तो यही बना था ना two x four x square, two x into eleven हो गया eleven x, minus one into two x हो गया माइनस टू एक्स, और माइनस वन इंटू इलेवन हो गया माइनस का इलेवन, और ये बना था हमारे पास कितना, फोर एक्स स्क्वायर है और वन का स्क्वायर है। सो, इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं तो ये कितना बना हमारे पास, दैट इज बेसिकली ये तो टेन नहीं आया, फिर कुछ वैल्यू कोई गलत तो नहीं है ना, two x two x plus seven है, सॉरी वो मैंने वैल्यू गलत लिखी है तभी ऐसा हो रहा है। एक बार दोबारा लिख लेते हैं वैल्यूज को। टू एक्स ए पी जो है, पी बी हमारे पास था टू एक्स माइनस वन, दूसरा था two x plus eleven, P D हमारे पास कितना था टू एक्स प्लस वन, और पी सी हमारे पास था two x plus seven, sorry ये गलत हो गया था, ठीक है। सो ये कितना बनेगा, फोर एक्स स्क्वायर है प्लस आपके पास कितना बनेगा टू इंटू इलेवन बन गया, so that is twenty two x बना, माइनस ऑफ टू एक्स बन गया, माइनस ऑफ आपके पास है इलेवन। सो एक तो ये वैल्यू बन रही है हमारे पास, दूसरी वैल्यू कितनी बन रही है, दूसरी वैल्यू बन रही है हमारे पास four x square plus of fourteen x plus of two x और प्लस ऑफ सेवन। तो फोर एक्स स्क्वायर तो कट ही हो गया, ट्वेंटी टू माइनस ट्वेंटी और ये बन रहा है फोर्टीन सिक्सटीन। तो फोर एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, इलेवन उधर जाएगा एटीन आ रही है, सो एक्स कितना आ रहा है फोर पॉइंट फाइव। हाँ it should be four point five, A option आपके पास सही है। तो देखो जरा किसी को कोई डाउट हो। हाँ टू एक्स प्लस सेवन था वो, मैंने वो two x plus minus one पढ़ लिया साथ वाला। ए ही आंसर आ रहा है सभी का, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन है, रिवर्स कंपोनेंट डिवाइड इंटू लगना था इसमें, two x minus one two x, नहीं वैसे सेम वैल्यूज नहीं है ना ऊपर और नीचे, तो कैसे two x plus nine by two equal to two x plus one.
रिवर्स में two x minus one, two x plus one, लेकिन उस तरफ वैल्यूज अलग है ना, two x plus seven, two x plus eleven, अच्छा two x plus nine by two बन रहा था वो, चलो चेक कर लेना, बाकी ये इजीली बन रहा है आपके पास डायरेक्टली, कोई इशू है नहीं इसमें। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट हमारे पास है, हमें बोला है okay the ratio of the height and slant height of a cone is 24 ratio 25 है। So if the curved surface area जो है, curved surface area of the cone is to 2200 है, then the volume of the cone कितना होगा, what is the volume of the cone, ये हमने फाइंड आउट करना है। तो देखो जरा क्या करेंगे यहाँ पे, हाइट और स्लांट हाइट का रेशियो गिवन है, टू एक्स प्लस सेवन होगा। हाँ अभिषेक जी आप थोड़ा सा आई थिंक लाइव वाले बटन पे क्लिक करो, आप ज्यादा पीछे चल रहे हैं, आपका कमेंट सबसे लेट आया। सो, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 24 25 क्या है, हाइट और स्लांट हाइट है, तो, तो रेडियस और हाइट और स्लांट हाइट का रेशियो क्या होगा, सेवन एक्स, ट्वेंटी फोर एक्स और ट्वेंटी फाइव एक्स होगा ट्रिपलेट बेसिस पे। तो पाई आर एल कितना है, दैट इज 2200 है, तो पाई आर एल मतलब twenty two by seven into R कितना है, सेवन एक्स है, इंटू एल कितना है, twenty five x is equal to 2200। Seven से सेवन कट हो रहा है, ट्वेंटी टू से ये हंड्रेड आ रहा है, और एक्स स्क्वायर की वैल्यू बन गई फोर, एक्स आ रहा है टू। हमसे क्या पूछा है, then the volume of the cone कितना है। सो वॉल्यूम ऑफ कोन कैसे आएगा, दैट इज वन अपॉन में three pi R square H आएगा। सो ये कितना है, वन अपॉन में three twenty two by seven into, अब एक्स अगर टू है तो रेडियस आर स्क्वायर, तो ये बनेगा fourteen into fourteen into H कितना है फोर्टी एट। तो जो आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं, सेवन से ये टू है, थ्री से ये कितना है सिक्सटीन है, बाकी इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना बनेगा, इलेवन मैं अलग रखता हूं तो ये बनेगा eleven into two two four fourteen four, या फिर two two four sixteen four sixty four ये बन रहा है इंटू फोर्टीन। तो इसको और मल्टीप्लाई करेंगे तो eleven into fourteen eighty four eighty five. तो इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं, यही बना ना हमारे पास, टू इंटू इलेवन था तो टू टू से four sixty four fourteen, sorry fifty six था यहाँ पे ना, और एट्टी फोर एट्टी नाइन है, एट नाइनटी सिक्स है तो सिक्सटी सिक्स नाइनटी नाइन और सिक्स, तो ये बना हंड्रेड एंड फाइव, और एट्टी एट और टेन नाइनटी एट, तो nine nine eight five six is the answer, it should be A option. तो एक बार देखो जरा, किसी को कोई डाउट हो तो बता सकते हैं।
किसी को कोई डाउट हो, किसी को कोई डाउट हो तो ये क्या लिखा था आपने इनके लिए, बहुत ही गलत बात है। अगला क्वेश्चन है जी क्वेश्चन नंबर 17। आई होप ये क्लियर होगा, सिंपल ही था। क्वेश्चन नंबर 17 है, if the sides of a right angle triangle are 5, 12 and 13 है, then the ratio of in radius to the circum radius क्या होगा? राइट एंगल ट्रायंगल में in radius to the circum radius क्या होना है ये बताना है। तो रेडियस इन रेडियस अपॉन में रेडियस सरकम रेडियस क्या बनेगा? ये होता है perpendicular plus base minus hypotenuse divide by 2, ये होता है हाइपोटेन्यूज डिवाइड बाई 2। तो यानी कि ये बनेगा 5 प्लस 12 माइनस 13 अपॉन में ये 13 ही रहा, 2 तो कट हो गया, तो 4 अपॉन में 13। सो दैट्स डी ऑप्शन। सो ये करना था। सो क्या आंसर आएगा? It should be D option, ठीक है, it should be D option, ये हम बोल सकते हैं। अगला question, next one, question number 18। In the given figure the value of BC कितना होगा? बीसी का वैल्यू कितना है बताइए जरा, बीसी का वैल्यू कितना है, क्यों है? In the given figure the value of BC. So आपको पता है कि ये तो इक्विलेटरल ट्रायंगल बन रही है ना, देखो ये रेडियस है, ये रेडियस है, ये रेडियस है, ये रेडियस है, तो यहाँ ऑटोमेटिकली 60 है, दो एंगल बराबर होने, ये 60, तो अब आपके पास तीसरा खुद 60 आया, ये 60 ये 60, तो सम ऑफ एंगल्स में ये 60 होगा, तो बाकी दो खुद 60 60 होंगे। तो ये सारी ही इक्विलेटरल ट्रायंगल है। और अगर ये सारी इक्विलेटरल ट्रायंगल है विद अगर साइड अगर हम बात करें, अगर ओ ए जो है वो 3 है तो ओ बी भी 3 है तो ओ सी भी 3 है, that's it, it should be C option. तो इसमें से आप कोई सी भी साइड पूछते ना, आपसे बी सी पूछा, आपसे सी डी पूछा होता, ए डी पूछा होता, कुछ भी पूछ लेते वो 3 ही आता है यहाँ पे, तो ये तो डायरेक्ट ही हो जाता है ऐसे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। हमें बोला है कि इफ अल्फा एंड बीटा जो है, if alpha and beta are the roots of the equation है five x square minus seven x plus three is equal to zero, then हमने ये फाइंड आउट करना है, then the equation whose roots are 1 upon में अल्फा एंड 1 अपॉन में बीटा क्या होगा। अगेन बहुत इजी चीज है, 1 अपॉन में अल्फा और 1 अपॉन में बीटा अगर आपको फाइंड आउट करना है तो क्या करेंगे, यहाँ पे 18 रिपीट करना है, इक्विलेटरल ट्रायंगल्स बन रही है ना, देखो ये रेडियस है, ये रेडियस है, तो दो एंगल भी बराबर होंगे। जब दो एंगल 60 60 हो तो तीसरा खुद ही 60 हो जाता है ना, क्योंकि इक्विलेटरल बनेगा वो 180 तो बनाना ही है ना सम, तो तीसरा 60 ही आएगा। अच्छा ये वाला अगर आप देखोगे तो ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, तो अगर यहाँ 60 है तो ये खुद ही 60 60 हो जाएँगे, तभी आपके पास 180 बनेगा सम। अब दो ये 60 है तो तीसरा भी 60 आया ना, फिर सम ऑफ स्ट्रेट लाइन पे 180 होता है, तो यहाँ पे भी 60 आया, तो फिर ये वाले भी 60 आ गए, तो ये सारे ही इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इक्विलेटरल ट्रायंगल में साइड जो है वो कितनी होगी, सेम होंगी। तो ओ ए अगर 3 है तो उधर बी सी भी 3 है, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल है सारी आपस में। डन। 19 में क्या था, इसमें बहुत ही सिंपल बात है, कभी भी अगर आपको रेसिप्रोकल रूट्स पे इक्वेशन बनानी है तो आप सिंपली क्या करो, जैसे आपके पास है five x square minus seven x plus three is equal to zero, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ डिनोमिनेटर में ले जाओ, तो ये बनेगा फाइव अपॉन में x square minus seven upon में x plus three is equal to, सिर्फ एक्स वाले को डिनोमिनेटर में लेके जाना है, तो एलसीएम लिया x square five minus seven x plus three x square is equal to zero, तो ये बनेगा आपके पास three x square minus seven x plus five is equal to zero. ये हमारा आंसर है। So it should be C option. बाकी अगेन देखो, अब किसी को ऐसे लग सकता है कि सीधा हम ए और सी को चेंज कर दें, बट कभी-कभी जो है वो साइन जो है वो प्लस माइनस में प्रॉब्लम हो सकता है। तो बस इतना कर लोगे तो I think कोई बहुत ज्यादा बड़ी बात नहीं है, 20 सेकंड का क्वेश्चन है और कंफर्मेशन है कि सही होगा। And the question number 20, the side of a cube are 30, 40, 50 है, then three these cubes are melted and recast into a new cube, the side of the new cube will be, नए वाले क्यूब की साइड कितनी होनी है ये आपको बताना है। पैरेललोग्राम भी बन रहा था, ट्रायंगल्स पे हम सॉल्व करते उसको ज्यादा बढ़िया होता, पैरेललोग्राम भी बन रहा, ट्रैपेजियम बन जाता वैसे तो वो, isosceles trapezium. Volume of fourth cube is equal to volume of 1, volume of 2, volume of 3। तो ए फोर का क्यूब इज इक्वल टू 30 का क्यूब प्लस 40 का क्यूब प्लस 50 का क्यूब, ठीक है। सो इसको अगर मैं देखूँ तो 10 क्यूब मैंने कॉमन ले लिया, अंदर बचेगा 3 cube plus 4 cube plus 5 cube, यानी कि ये बनेगा 1000 इंटू 216। तो ए फोर कितना आना है, cube root of 1000 into 216, यानी कि 10 into 6, so that is basically 60। तो कितना आंसर आना है, it should be D option. Done.
सो आई होप ये क्लियर होगा। बाकी जो है वो आप लोग सोच रहे होंगे कि ये संदीप हंड्रेड कोड जो है वो ये कहाँ यूज होगा, लिखा तो है कि यूज कोड संदीप हंड्रेड। तो अगर आप अनअकैडमी प्लस पे नहीं है तो वहाँ पे आपको हमारे डिफेंस कैटेगरी में CDS, AFCAT, CAPF के कोर्सेज देखने को मिलेंगे, जहाँ पे इंडिया के टॉप एजुकेटर हैं, हंड्रेड प्लस लाइव क्लासेस हैं, ठीक है, हंड्रेड प्लस जो है वो लाइव क्लासेस हैं। इसके अलावा डाउट सॉल्विंग सेशंस हैं, तो ये सारी चीजें हैं, तो उनका आप फायदा ले सकते हैं। वीर कंप्लीट बैच है जिसको आप डेफिनेटली फॉलो करेंगे, पूरा सीएपीएफ का सिलेबस कवर होगा उसमें, तो वीर सीएपीएफ बैच है। देन ध्रुव कंप्लीट बैच है एफकेट टू के लिए, वो अगर आप फॉलो करते हैं एफकेट का पूरा सिलेबस कवर होगा उसमें। एंड uh, अभी जो फ्री सीरीज चल रही है तो ये लगभग अब कंप्लीट हो गई है, आज आई थिंक इनमें लास्ट होंगी। कल हम एक फुल सेशन करेंगे, hundred question English, hundred question GS, hundred question maths, शाम के टाइम करेंगे ये सेशन हम, तो उसमें आप जरूर आइएगा। तो वो सेशंस होंगे अभी फिफ्टी डेज हार्ड चैलेंज में, करंट अफेयर चल रहे हैं। एंड लास्ट फाइव मंथ के हिंदी और इंग्लिश में करंट अफेयर पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, वो आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेंगे। एंड इसके अलावा जो है वो टेलीग्राम और इंस्टाग्राम जो है वो अगर आप फॉलो करना चाहें तो वहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट्स, करंट अफेयर, ये सारी चीजें मिल जाती हैं। बाकी लेट्स क्रैक इट, और आप ज्वाइन कर सकते हैं हमें अनअकैडमी प्लस पे, और अनअकैडमी प्लस पे अगर आप ज्वाइन कर रहे हैं तो वहाँ पे आप संदीप हंड्रेड कोड लगाएँगे तो आपको जो भी ऑफर्स हैं, जो भी डिस्काउंट है वो मिल जाएँगे। चलिए, तो ये हमारा आज का सेशन था। अच्छा, थ्री फोर फाइव से यहाँ सिक्स बनता है बिल्कुल। हाँ, हंड्रेड क्वेश्चन मैथ्स के मैं करवाऊँगा, हंड्रेड इंग्लिश के आई थिंक सिद्धांत सर और जीएस के आपको पता ही सारे एजुकेटर होंगे वहाँ पे। मैं फॉर्मूला वाली क्लास का कर देता हूँ, चलो ठीक है, रख देते हैं शाम के टाइम। कितने बजे रखूं? चार बजे रख दूँ? तो शाम को चार बजे फॉर्मूला क्लास रख लेते हैं। स्पेशल क्लास है साढ़े नौ बजे अभी, स्पेशल क्लास में आज मेंसुरेशन करेंगे तो वहाँ पे मिलते हैं। तो उम्मीद है आप सभी को ये सेशन अच्छा लगा होगा। सो, सभी को फिलहाल मेरी तरफ से थैंक यू। सो करते हैं अभी सेशन को ऑफ, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। तो stay safe, keep preparing, have a nice day and जय हिंद।